कांग्रेस सरकार में घोटाले नहीं हुए, Bjp सरकार में हुए घोटाले। ऑफिसों में कैसे काम होता है जनता जानती है, मैं सर्टिफिकेट देने वाला नहीं, पर लोग बहुत परेशान हैं।
जी।
पॉलिसियां कह रहे बनाई है, वो सिर्फ नाम चेंज करके कांग्रेस टाइम से सारी चली हुई थी ये पॉलिसियां, नाम चेंज करके उन्होंने उसको चलाने की चलाना चाहा।
नमस्कार, मैं TARUN ARORA। जैसा कि आप सबको पता है, Haryana में विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। Haryana में विधानसभा चुनाव की तैयारियां जो है ज़ोरों शोरों से चल रही हैं। तो आज हम मौजूद हैं उचाना हलके में। उचाना हलका जो कि Haryana की हॉट सीट भी कहा जाता है। तो यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट भूपेंद्र वर्मा जी। नमस्कार सर।
नमस्कार अरोड़ा जी, आपको और आपके चैनल को, आपके दर्शकों को नमस्कार, बहुत शुभकामनाएं।
तो जैसा कि भूपेंद्र वर्मा जो है एडवोकेट हैं, तो इन्होंने अपनी नौकरी से वीआरएस ली है और आज जो है चुनाव के रण में उतरे हैं। कांग्रेस की टिकट के दावेदार हैं और कांग्रेस की टिकट के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। तो घर घर जाकर जो डोर टू डोर जा रहे हैं, अपना एक प्रचार कर रहे हैं। तो कांग्रेस पार्टी का जो प्रचार कर रहे हैं, आज ये टिकट की लड़ाई लड़ रहे हैं। तो एक समाज सेवी भी हैं, काफ़ी इनका जो पारिवारिक जो है परिवार भी समाज सेवा में है शुरू से, और ये भी समाज सेवा की है इन्होंने। बुजुर्गों की आंखें भी बनवाई है इन्होंने फ्री में, और भी बहुत से काम किया, ब्लड कैंप भी लगवाए हैं इन्होंने। तो उनके बारे में बात करेंगे। सर कैसे हैं आप?
बढ़िया, आप सुनाइए अरोड़ा जी। Thank you.
Ji sir. Sir जैसा कि कांग्रेस की जो टिकट की लड़ाई है सर उचाना हलके में, तो उचाना हलका जो है Haryana की हॉट सीट कहा जाता है उचाना हलके को। तो सर कांग्रेस की टिकट की लड़ाई के पीछे तो काफ़ी बड़े-बड़े चेहरे हैं सर, जैसा कि जैसे कि नाम लूँगा मैं आपको, एक तो आप ही हैं सर खुद, और दूसरा दिलबाग संडील जी हैं, वीरेंद्र गोगड़िया जी हैं, वीरेंद्र सिंह जी हैं, और भी बड़े चेहरे हैं सर। तो आप कितना दावा समझते हैं सर आपको टिकट मिलेगी?
मैं तो बड़ा चेहरा नहीं हूँ, मैं तो एक किसान मजदूर का बेटा हूँ।
जी। जी।
लोगों की समस्याएं देख के मैंने थोड़ा सा इधर इंटरेस्ट रखा है।
जी।
बाकी पार्टी की नीतियों से कांग्रेस पार्टी की सरकार बनाने के लिए भरसक प्रयत्न कर रहे हैं और उम्मीद है कि Haryana में सरकार बनेगी, हुड्डा साहब सरकार बनाएंगे, हुड्डा साहब मुख्यमंत्री बनेंगे और पहले की तरह हमारा Haryana प्रदेश तरक्की करेगा।
जी। जी, जी। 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 सर आप कितने साल से पार्टी से जुड़े हैं?
मैं तो वैसे मेरा परिवार लंबे टाइम से जुड़ा हुआ है। मैं नौकरी में था, इस वोट डालने का अधिकार सबको था और पार्टी की विचारधाराओं से जुड़े हुए थे।
जी। जी। जी।
तो 2005 से पहले लंबे टाइम मेरे बाबूजी चौधरी बंसीलाल के साथ, इनके साथ राजनीति की और बंसीलाल जी की पार्टी का, Haryana विकास पार्टी का विलय होने के बाद कांग्रेस पार्टी में ही लगातार अपनी गतिविधियों से वो बने हुए थे।
जी, जी। जी। जी।
मैं भी उधर कांग्रेस पार्टी की, राहुल जी की और हमारे हुड्डा साहब की विचारधाराओं से जो काम करने का उनका अपना जज्बा था, उनका अपना तरीका था, उससे पूरा संतुष्ट था और उनसे प्रेरित होकर ही मैंने इधर लोगों की समस्याओं को देखते हुए
जी। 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 लेकिन सर एडवोकेट एक अच्छा पद था आपके पास, तो वीआरएस लेके आपने इस लाइन में समाज सेवा की तरफ उतरे।
काफ़ी लंबे टाइम नौकरी कर ली थी और लोगों की समस्याएं देख के अंदर एक टीस पैदा होती थी कि कुछ मैं अपना जीवन का योगदान समाज सेवा में, लोगों की समस्याओं को सुधारने में, इनकी समस्याएं सुन के इनको आगे बढ़ाने में, समस्याओं को ख़त्म करने में जड़ से इनका मैं कुछ ना कुछ सहयोग करूं, जो कि राजनीति में एंट्री होके इसका सहयोग हो सकता है।
जी जी। जी सर।
और जो समस्याएं हैं हम अपने लीडरशिप के पास रखते भी हैं और कभी मौका मिला तो उसको अच्छे से हम मैं उनकी देखभाल भी करूंगा और उसको।
जी। सर आप डोर टू डोर जा रहे हैं, लोगों का कितना समर्थन आपको मिल रहा है सर?
बहुत अच्छा समर्थन, प्यार प्रेम लोगों में कांग्रेस पार्टी के प्रति बड़ी आस्था है। लोग कहते हैं कि भाई आपको पार्टी ने यदि कंसिडर किया, औरों के बारे भी कहते हैं कि हम कांग्रेस पार्टी को हुड्डा साहब को मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं और मेरे को स्पेशल बड़ा प्रेम मिलता है।
जी। जी जी।
कहते हैं कि आप लोग इतनी बातें हमारी रखने लग रहे हो मीडिया के सामने भी, लोगों के सामने भी, मेरे विचारों से भी प्रेरित हैं और मुझे उम्मीद है कि आगे मुझे ऐसे ही प्रेम मिलता रहेगा और मैं उनका धन्यवाद भी करता हूँ जो इतना प्रेम मुझे मिलता है।
जी। सर डोर टू डोर जा रहे तो समस्याएं भी आपको देखने में मिलेंगी Uchana हल्के में, तो क्या क्या समस्याएं आपके सामने लोग जो जनता रख रही है?
बहुत समस्याएं हैं।
जी।
मैंने पहले भी आपके माध्यम, आपके जो मीडिया के हैं, यूट्यूबर हैं, जिन्होंने मेरे से इंटरव्यू लिया, उनके माध्यम से भी मैंने रखी हैं।
जी जी। जी। जी।
कल दो तीन नई समस्याएं और उनके अलावा वैसे तो बहुत समस्याएं हैं हल्के में, जैसे पानी की, स्वास्थ्य की थी, शिक्षा की थी, सफाई की थी और गांव में फैमिली आईडी की थी, तहसीलों में प्रॉब्लम, एसडीएम ऑफ, मैंने सारी चीज़ें बताई हैं।
जी। जी जी। जी सर। जी सर।
कल दो समस्याएं और मेरे सामने मेजर आई जहां मैं गांव में गया। कल करसिंधु गांव में था, पालवा गांव में था, मैं Uchana में भी था, कई गांव में मैं गया हूं कल। तो वहाँ करसिंधु गांव में तो एक मेन समस्या आई कि एक वहाँ रजबाया है जो अब देखो फसल का टाइम है, अपने ट्यूबवेलों से भी जीरी का मौसम है, पानी की पूर्ति नहीं होती, चालीस इकतालीस दिन में वहाँ रजबाया आता है और हज़ारों हज़ारों एकड़ ज़मीन है और एक सप्ताह आता है चालीस दिन में।
जी जी। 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 जी सर। जी।
वो प्रथा जो पैंतीस चालीस साल से जो विधायक बने उन्होंने जो स्कीम बनाई थी उसके अनुसार ही चली हुई।
जी सर।
उससे आगे किसी लीडरशिप ने या किसी सरकार ने या किसी अधिकारी ने उनकी समस्याओं की तरफ ध्यान नहीं दिया। जो चालीस दिन में रजवाया आए उसकी पूर्ति सारी सप्लाई की भी होती है, खेतों की भी होती है। वो लोग जूझ रहे थे रात को बारह बारह बजे तक इधर उधर से ऊपर आसमान की तरफ मुंह करके वेट कर रहे हैं, बारिश का भी अभाव है। तो उन्होंने रखी कि मेजर समस्या। और कई जगह जो इरिगेशन डिपार्टमेंट की समस्याएं हैं, पाँच छः इंच सात इंच तक के नाके लगे हुए हैं और उन्होंने ये बताई कि हज़ार एकड़ के करीब करीब हमारी ज़मीन इस बेल्ट में इस नाक इन नाकों पे लगती है, छः सात इंच के ही नाके हैं।
जी।
दस से बारह मिनट एक किले को पानी भरने के लिए मिलती, उससे ज़्यादा ले नहीं सकता।
जी सर।
दस से बारह मिनट में तो मैं कहता हूँ पाँच छः घंटे में तो एक ट्यूबवेल से एक भरता है, जो हमारा चार पाँच इंच का बोर होता है।
जी जी जी।
तो दस से बारह मिनट में वो क्या करेंगे, एक खुड भी नहीं भरता। ए, तो कैसे जीरी लगाओगे, कुकर काम चलाओगे, क्या वो करेंगे, किसके घर जाएंगे बेचारे।
जी सर जी सर।
ऐसे तो मारने वाली बात है। सरकार ने ध्यान देना चाहिए इन चीज़ों की तरफ और पूरे पानी की आपूर्ति देनी चाहिए। पीने की व्यवस्था पानी की बहुत ही अजीबो गरीब लोग कैसे जी रहे हैं, हम तो देख रहे हैं देहात में लोकल में आके कि भाई कमाल हो गया, ये तो पीने तक के पानी की इतना इसमें यदि इसका हम कोई पैमाना देखें, चाहे कोई टीडीएस का है, चाहे कोई उसकी बीमारी का है। अब देखो इतनी बीमारियां, शुगर, बीपी, कैंसर, हार्ट, ये सब समस्याएं हैं ना, ये पानी से सरकार का नया ध्यान देने से है।
जी। जी सर।
अवेयरनेस ही नहीं है लोगों में, सुविधाएं नहीं मिलती लोगों को।
सर वादे तो बड़े बड़े किए जाते हैं बनने से पहले, लेकिन उन वादों को पूरा नहीं किया जाता सर, इसके क्या कारण है सर?
देखो, एक मैंने ये पानी वाली तो आपको बताई थी, जो एक मेजर समस्या मेरे सामने कल मजदूरों की आई थी।
जी जी। जी।
मैं बधाना गांव में भी गया था रास्ते में, सॉरी। तो जो लेबर डिपार्टमेंट में और जो अपनी डीआरडीए में जो मजदूरी की और जो मनरेगा की कापियाँ बनती हैं, लोगों ने कहा कि तीन तीन चार चार बार फार्म अप्लाई कर चुके हम, इतने बड़े ढेर लगे रहते हैं तीन तीन चार चार फुट के ऑफिसों में, उनकी कोई लिस्ट नहीं बनती, कोई कंप्यूटर में फीडिंग नहीं है, वो किसी को दे के ये नहीं बता सकते आपका फार्म किस प्रोसेस में चला हुआ है, आपकी किस रीजन से नहीं बन रही।
जी। जी सर। जी सर। जी जी। जी सर।
फैमिली आईडी में जो उनकी इनकम बढ़ा दी गई, वो जैसे ही कुछ करते हैं तो फैमिली आईडी उसमें इनकम दिखाती है, वो गलत तरीके से उसको साइड में घेर देते हैं। कोई पूछने जाता है तो कहते हैं कि जिस फार्म इसमें ढूंढ लो आपका फार्म हो तो।
जी सर।
लोग कैसे क्या करें, किसके पास जाएं, कौन सुनने वाला है इन लोगों की।
सर जो समस्याएं हैं Bjp सरकार में, जो वर्तमान सरकार में आप समस्याएं बता रहे हैं, क्या ये समस्याएं कांग्रेस सोल्व कर पाएगी सर? कांग्रेस पार्टी जो है।
देखो, हुड्डा साहब ने स्पष्ट कहा है कि फैमिली आईडी से ही सारी समस्याएं क्रिएट हो रखी हैं।
जी। जी।
एक फैमिली आईडी सिस्टम में डिस्टर्ब हो जाती है, उसकी मनरेगा की कापी भी, मजदूरी वाली कापी भी, आधार कार्ड भी, उसका उसका बिजली के बिल में भी समस्या, उसका राशन कार्ड, पीला राशन कार्ड, गुलाबी राशन कार्ड सब कट जाते हैं।
जी सर।
बड़ी समस्या आती है और उसमें गड़बड़ हो जाती है, तो लोग चक्कर काटते रहते हैं, वेरीफाई नहीं होता, करेक्शन नहीं होता।
जी।
एक नई बात और मेरे सामने आई, अभी संडे को हम भी प्राइवेट सिस्टम बिठा के यहाँ लोगों की फैमिली को दुरुस्त करवा रहे थे।
जी।
लोग कह रहे थे जी तीन तीन चार चार हज़ार रुपये मांगते हैं, भाई आज सिस्टम में डालेंगे, पता नहीं कौन एजेंट है, कहाँ से क्या करते हैं कि ऊपर से फटाफट हो जाएगी।
जी। जी सर।
कुछ लोग ऐसे भी थे कि ये बड़ा अत्याचार करने वाली बात है, तीन चार हज़ार में तो एक मजदूर व्यक्ति का अपना पूरे महीने का खर्च चलता है।
जी। जी। बिल्कुल सर। जी सर।
ऐसा नहीं करना चाहिए और सरकार ने इन चीज़ों की तरफ ध्यान देना चाहिए, इस चीज़ की जांच भी होनी चाहिए। मैं कहता हूँ
जी जी। सर बात करें बेरोजगारी की तो बेरोजगारी जो आज का जो नौजवान युवा है विदेश की तरफ रुख कर रहा है सर, तो यहाँ पर जो है युवा रही नहीं है, नाम मात्र है सर, तो बेरोजगारी क्या कांग्रेस सरकार कम कर पाएगी सर?
अब तो बेरोजगारी चरम सीमा पे है।
जी।
आप देखो, जो भी पढ़ा लिखा बच्चा ग्रेजुएट होने के बाद कोई टेस्ट
तो सर मैं वही आपको कह रहा हूँ कि वादे तो बड़े बड़े किए जाते हैं बनने से पहले, लेकिन उन वादों को पूरा नहीं किया जाता सर।
नहीं, वादे पहले भी हुड्डा साहब की सरकार थी दस साल, लाखों नौकरियां दी गई और जो बेरोजगारी के प्रति स्कीमें थी वो लागू करी गई, पहलवानों को नौकरी दी गई, हर वर्ग को रोजगार दिया गया।
जी। जी।
मनरेगा वाली स्कीम थी हुड्डा साहब के टाइम ही लागू लागू हुई थी, मजदूरी वाली भी हुड्डा साहब के टाइम लागू हुई थी।
जी।
अच्छी तरह से उस टाइम इम्प्लीमेंट कर रहे थे, सर्वे करवा के मजदूरी का किसकी क्या इनकम है, जब वो कापियाँ बनाई जा रही थी। अब तो क्या है, सरकार ने अपने एजेंट छोड़ रखे हैं और जो नीचे वर्कर होते हैं ये सोचते हैं कि वो पेड हैं, वो कहते हैं कि तुम कलेक्शन करो और वो पता नहीं कैसे नाम लेके जाते हैं, रिपोर्ट देते हैं।
जी जी।
घर में तो पांच पांच कापियां बनी हुई है, घर में एक भी नहीं है। और बनने को यदि हैं तो पांच भी बने, पर बेरोजगार जो उनकी सबकी बने, उनके साथ ये दो दो चार चार हज़ार पाँच पाँच हज़ार रुपये वो चक्कर काटें और जिसका मन चाहे नाम दे दें।
जी जी। जी सर। जी सर।
ऐसा है कि जो साधन संपन्न उनकी बनी हुई, गरीब परिवारों को नहीं बनी हुई, ये ज़रूरी है इस टाइम ध्यान देना इन बातों का सरकार का देना चाहिए और इनके साथ अत्याचार नहीं करना चाहिए, उनकी आत्मा रोती है।
जी सर। जी सर। सर बात करें अगर किसानों की, हाल ही में किसान नेता गुरनाम सिंह चढूनी का बयान आया है कि, कि कांग्रेस ने हमें मरने के लिए सड़क पर छोड़ दिया, किसान का वोट किसान को ही मिलना चाहिए।
नहीं देखो, वो उन्होंने अपने विवेक से दिया होगा। किसान की बड़ी रखवाली करी है कांग्रेस सरकार ने और किसानों के साथ भी खड़े थे, हमारी लीडरशिप भी खड़ी थी और बड़ी अच्छी अच्छी योजनाएं किसानों के प्रति बनाई थी और मेरे हमें उम्मीद है कि आगे पूरा ध्यान भी रखा जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है।
सर आप टिकट का कितना दावा करते हैं सर?
और देखो, मैं पार्टी का सिपाही हूँ और कांग्रेस पार्टी की सरकार बनाने के लिए मेहनत कर रहे हैं।
जी।
जब मैं मैदान में आया हूँ तो उम्मीद तो रखता ही हूँ, बाकी पार्टी हाईकमान ने शीर्ष नेतृत्व ने डिसाइड करना है जो कैंडिडेट सर्वे में सबसे आगे होगा या जो जीतने के लायक होगा और जो कैपेबिलिटी जिसके अंदर होगी कि भाई इस कैंडिडेट के अंदर ये बात है, तो मुझे उम्मीद है कि मैं भी मानकों पर खरा उतरता हूँ।
जी जी। जी सर।
जो बाकी जो गवर्नमेंट अपनी जो शीर्ष नेतृत्व का आदेश होगा उसका हम पालना करेंगे और पार्टी को जिताएंगे।
जी सर। सर, अगर सपोज सर आपको टिकट नहीं मिलती है तो क्या आप पार्टी को छोड़ेंगे या निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे?
नहीं नहीं, छोड़ने ना छोड़ने वाली निर्दलीय चुनाव वाली बात नहीं है। मैं तो कांग्रेस पार्टी के लिए ही काम कर रहा हूँ और यहाँ यहाँ नहीं कर रहे, हम जहाँ भी बैठते हैं, कहीं भी जाते हैं,
जी सर, अगर पार्टी किसी और को टिकट देती है उचाना हल्के से?
कोई नहीं देगी, हम उनका साथ देंगे, कोई बात नहीं इसमें।
जी जी। तो जैसे सर हाल ही में जैसे आपको पता है सर, किरण चौधरी, श्रुति चौधरी ने Bjp ज्वाइन किया, टिकट ना मिलने के जैसे लोकसभा की जो टिकट ना मिलने के जैसे Bjp ज्वाइन किया है, तो भी एक नाराज़गी थी सर।
वो उनका अपना विवेक था, हमारा मानना तो ये है कि उन्होंने ऐसा नहीं करना चाहिए था, उसमें नाराज़गी वाली बात नहीं। पार्टी ने उनको बहुत कुछ दिया है, बाकी वो हमारे से बहुत सीनियर लीडर हैं, जो उन्होंने डिसीजन लिया होगा भविष्य को देख के लिया होगा या अपने स्वार्थ की राजनीति को देखते लिए हुआ होगा।
जी। जी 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 बिल्कुल
हमारे अंदर ऐसी कोई भावना नहीं है, पार्टी के सच्चे सिपाही हैं।
सर। कांग्रेस सरकार में जैसे कि कहते हैं कि बड़े बड़े घोटाले भी हुए हैं सर, उनके बारे में क्या कहें सर?
कांग्रेस सरकार में घोटाले नहीं हुए, Bjp सरकार में हुए घोटाले।
जी
आप देखिए पीछे, आप मैं मैं तो आपके माइक के सामने क्या बोलूँ, आप युवाओं में जाते हो, आप लोगों के सामने सब कुछ आता है।
जी सर।
पीछे जो कहते हैं कि ईमानदारी का ढोल जो पीटे हुए हैं, मैं कहता हूं कि यहाँ करप्शन चरम सीमा पे Bjp सरकार में हुआ है।
जी।
पीछे एचपीएससी के अंदर सरकार ने उठाया, पैसे पकड़े गए, इतना बड़ा घोटाला था। एचएसएससी के चेयरमैन को चेंज किया, नीचे अधिकारियों की क्या स्थिति है, ऑफिसों में कैसे काम होता है, जनता जानती है।
जी सर।
मैं सर्टिफिकेट देने वाला नहीं, पर लोग बहुत परेशान हैं इस चीज़ से।
जी सर। सर सीएम की कुर्सी को लेकर कांग्रेस में काफ़ी टाइम से फूट चली आ रही है सर, उस पर आप क्या कहेंगे सर?
नहीं, ऐसी फूट नहीं कोई भी, ये तो सब विपक्ष वालों की बातें हैं।
जी
आप अपने लिए तो सारे लड़ाई लड़ते ही हैं, प्रयत्न भी करते हैं, सभी एक विचारधारा के कांग्रेस पार्टी से जुड़े हमारा शीर्ष नेतृत्व है, चाहे कोई भी हो, और राहुल गांधी जी के दिशा निर्देश के अनुसार, और पहले भी लंबे टाइम से ऐसा ही हुआ है कि कोई चीफ मिनिस्टर डिक्लेयर करके नहीं चलते, विधायक दल का नेता, विधायक जो बन के आते हैं वही अपना नेता भी चुनते हैं और उनको डिसाइड भी करते हैं, और पार्टी उन उनके उस डिसीजन को मानती है।
जी सर। जी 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 सर।
ऐसा ही पहले होता हुआ है, ऐसा ही आगे होएगा।
सर Bjp और कांग्रेस के लिए एक बड़ी चुनौती भी आई है सर। सिखों की लगभग Haryana में 18 लाख वोटें हैं सर, तो उन्होंने कहा कि राज्यसभा में हमें 16 से 20 सीटें मिले और लोकसभा में दो सीटें मिलनी चाहिए Haryana में सर, उसके बारे में क्या कहेंगे सर?
देखो, कोई भी समाज हो अपने लिए वो प्रयत्न करता है, और कांग्रेस पार्टी ने तो सिख समाज को बहुत कुछ दिया।
जी।
दस साल मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री बने रहे, सिख समाज को भी ध्यान में रखा, और वो एक अर्थशास्त्री थे, बहुत ही पढ़े लिखे, देश को बड़ा आगे लेके जाने का उन्होंने काम किया, और जीडीपी जो देश की थी उसको तीन गुना उन्होंने बढ़ाया।
जी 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 सर। जी सर।
अब Bjp में देख लीजिए हमारी जीडीपी कहाँ है, कहाँ थी, अब पेट्रोल कहाँ था, कहाँ है, आलू प्याज जब भाव हमारी कांग्रेस पार्टी में बढ़ जाता था तो वो कपड़े उतार के प्रदर्शन करते थे, आज आसमान को छू रखे हैं।
जी
सौ रुपये डीजल कर देते हैं, पेट्रोल कर देते हैं, दो पाँच रुपये घटा देते हैं तो कहते हैं कि जी तो डीजल पेट्रोल कम हो गया। इस टाइप के लोग समझते हैं सारे, ऐसा नहीं बेवकूफ़ बनाने से नहीं बनते।
जी।
बाकी पहले से बहुत जो Bjp को घमंड था वो हमें लगता है कि काफ़ी लोगों ने उस चीज़ को समझा है कि किस चीज़ का घमंड है, क्यों है।
जी सर।
कांग्रेस पार्टी राहुल गांधी जी ने बहुत मेहनत की है, फील्ड में मेहनत की है, हर तबके की तकलीफ को समझा है, किसान के साथ भी, मजदूर के साथ भी, एक मोटर मैकेनिक के साथ भी, ड्राइवर के साथ भी, उन्होंने हर फील्ड को देख लिया है, हर तकलीफ को वो समझते हैं प्रैक्टिकल।
जी जी। सर विधानसभा चुनाव Haryana में कितनी सीटें कांग्रेस की आप मानते हैं सर?
देखो जो हमारा लोकसभा का परिणाम आया बहुत ही अच्छा आया, लोगों ने बड़ा साथ दिया, कांग्रेस पार्टी में आस्था जताई इनको देखते हुए, और जो Bjp से लोग दुखी हैं, गरीब, मजदूर, किसान, आंगनबाड़ी वर्कर, पहलवान, मतलब सारा ही तबका बड़ा दुखी है।
जी। लेकिन सर Bjp तो कार्य भी बहुत करी है, आयुष्मान कार्ड बनवा दिए सर, लोगों के इलाज फ्री में होने लग गया पाँच लाख तक का, और राशन दे रही है सर, तेल भी मिलता है, गेहूं भी मिलती है, तो मजदूर वर्ग बिल्कुल खुश है इससे सर।
नहीं नहीं, आप लोगों का मानना होगा मजदूर बहुत दुखी है, मजदूर वर्ग, किसान वर्ग इससे बहुत दुखी है, ऐसा कुछ नहीं।
जी। किसानों की जो दो हज़ार रुपये पेंशन बनाई है सर।
किसान ये देख, ये देखने के लिए था है आयुष्मान कार्ड, हमें पता है कितनी इसके अंदर ब्लैकमेलिंग है, कितना लोगों ने, प्राइवेट हॉस्पिटलों ने, कितने बेचारे अलाचार व्यक्तियों के साथ वहाँ, अभी पीछे देखो आयुष्मान कार्ड से कितने लंबे टाइम तो कोई बेनिफिट ही नहीं मिल रहा था, प्राइवेट हॉस्पिटल मना लग गए थे करने, बीमार पेशेंट को इमरजेंसी वालों को वहाँ से उठा के लेके आना, ये डिसीजन लेना कहाँ ले जाएं, क्या फैसला लेगा गरीब आदमी।
जी। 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 जी जी।
देखो बोलना, कहना, करना और उसको इम्प्लीमेंट करना बहुत बड़ी बात है, उसको प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट करना चाहिए।
जी सर। जी जी।
मैं तो ये कहता हूँ बनाया तो अच्छी बात है, ये एहसान नहीं है लोगों ने उनको ये करने के लिए कुछ बनाया था, वोट दिए थे पहले, लोगों को एहसान मानना चाहिए उन्होंने, पर उसको इम्प्लीमेंट सही तरीके से करके बेनिफिट मिलना चाहिए।
जी। जी जी बिल्कुल। जी सर।
किसी भी पॉलिसी का जो Bjp ने पॉलिसियाँ कह रहे बनाई है, वो सिर्फ नाम चेंज करके, कांग्रेस टाइम से सारी चली हुई थी ये पॉलिसियाँ, नाम चेंज करके उन्होंने उसको चलाने की चलाना चाहा, पर वो ना इम्प्लीमेंट हुई ना बेनिफिट हुआ लोगों को उस चीज़ का।
जी सर। जी सर। सर Bjp सरकार ने जैसे कहा था दो करोड़ नौकरियां देंगे, तो कांग्रेस सरकार कह रही है आज हम ये कर देंगे, मतलब बड़े बड़े वादे तो किए जाते हैं लेकिन उनको पूरा नहीं किया जाता सर।
Bjp को देखो बहुत लंबे टाइम पहले मौका मिला ही नहीं था, अब अभी टाइम मिला था Haryana में तो दस साल का, पहले तो वो बैसाखियों का सहारा लेके दो सीट, चार सीट, एक सीट, कभी चौटाला साहब के साथ, कभी वो देखते थे कि हमें कहाँ पनाह मिले, मेरा जो माना जो मैंने देखा है।
जी जी जी।
पर अब सरकार आई है तो लोगों ने देख लिया इनको, और कांग्रेस पार्टी की लंबे टाइम सरकार देखी है, हुड्डा साहब की सरकार भी देखी है, बहुत अच्छे अच्छे काम हुए थे। मेरे ख्याल पूरे Haryana में जो गलियां कच्ची थी वो टोटली गलियां पूरे Haryana की, मेरे ख्याल सात हज़ार से ज़्यादा गांव हैं Haryana में, पूरे Haryana के गांव में बहुत पैसा गया था, सारी गलियां पक्की हुई थी, सुविधाएं मिली थी, सड़कें बहुत अच्छी बनी थी और हर वर्ग को उसमें मान सम्मान मिलता था।
सर, टिकट मिलने से पहले या टिकट मिलने के बाद तो आप डोर टू डोर जाते हैं, घर घर जाते हैं, लेकिन बाद में लोगों की एमएलए बनने के बाद बाद में लोगों की समस्या नहीं जाती, तो फिर जब लोग उनके पास समस्या लेके जाते हैं तो वो उनको सुनने को मिलता है कि एमएलए साहब तो बाहर गए, एमएलए साहब आज चंडीगढ़ में आए, आज बाहर गए हैं, तो ये सुनने को मिलता है सर। उनकी कोई समस्या का समाधान नहीं होता।
देखो अरोड़ा जी, अरोड़ा जी, मैं पहले भी आपके मीडिया साथियों ने इंटरव्यू लिया है, मैंने उसमें स्पष्ट तौर से अपने विचार रखे हैं।
जी। जी।
मैंने बोला है कि यदि कांग्रेस पार्टी आती है, अब भी कभी बैठते हैं तो डिस्कस होता है, हम अपना सुझाव रखेंगे कि जी आप एक आदेश जारी करो, जिस दिन एमएलए की मंत्री की चंडीगढ़ में ज़रूरत हो, मीटिंग हो, उस दिन उस
जी। जी। जी जी। सर आज भी बड़े बड़े चेहरे हैं जो कि लोग गांव के लोग कहते हैं कि हमारे बीच घुसे तक नहीं आज तक सर, पाँच साल हो गए उनको बने हुए।
लोग तो उसका खामियाजा भुगतेंगे और भुगत रखा है, पीछे भी इसका खामियाजा जो लीडरशिप है उन्होंने अच्छी तरह देख लिया। अब वो लोगों में अब इलेक्शन के दौरान भी जाने की कोशिश करें। मैं कहता हूँ कि यदि कोई मौका दे उनको तो चलो लोगों के बीच में रहना भी चाहिए। समझ हमारे, मैंने जो देखा है गांव में घूम के मेरे उचाना हल्के में, अब देखो सवाल जवाब करते हैं हम लोग, बड़े लास्ट स्टेज पे परेशान होके करने लग रहे हैं।
जी सर।
हमारे लोग बड़े भोले थे, काम से मतलब रखते थे, यही चाहते थे हमारे प्यार प्रेम बना रहे, हमारे दुख सुख में आ जाए बंदा, कोई छोटी मोटी समस्या वहाँ बैठ के निपट जाए।
जी सर, बिल्कुल सर।
दो इशू मैंने उठाए हैं अरोड़ा जी इसके अंदर, लोगों की समस्याओं को देखते हुए।
हाँ जी।
एक तो हर गांव में हेल्प डेस्क बनना चाहिए, भाई एक व्यवस्था बन जाए, भाई पूरे बैठ कर यो अधिकारी आके और लोगों की किसी प्रकार की किसी महकमे की समस्या हो यो इकट्ठी करेगा और यो समाधान करके तुमने बताओगा।
जी। जी। जी।
एक तो सबसे पहले मैं सब हमारी सरकार आई तो भी मुझे मौका मिला तो भी, ये है अपने हलके के लीडर के लेवल की बातें, वो ये व्यवस्था करवा सकता है।
जी। जी
दूसरा मैंने आपको बताई थी, आप पूछ रहे थे बीच वाली, मैं तो कही थी हम भी यो सजेशन देवांगे अगर जो एमएलए मंत्री बन जाए उसने यो आदेश हो जाए जी, अगर चंडीगढ़ जिस दिन मीटिंग हो, जिस दिन काम हो, उस दिन आओ, एक या दो दिन हफ्ते में, नहीं तो अपना हल्का में रहो, लोगों में जाओ, अपने ठिकाने पर रहो, जिसने मिलना है तेल फूक के दो सौ, दो सौ, चार सौ किलोमीटर नहीं आओगे ना, ब्योंत से मंत्री नहीं मिले थोड़े मिलने की जगह नहीं है, रुकने की जगह नहीं है, ना रोटी है बेचारा ने।
जी। जी।
आप पे लोग सुलट लेंगे, आप पे काम करा लेंगे, आप, आप पे सवाल जवाब कर लेंगे, जो सही काम करेगा उन्हें लोग अपनाए रखेंगे।
धन्यवाद सर। तो देखिए हमारे साथ मौजूद थे एडवोकेट भूपेंद्र वर्मा जी, जो कि एक पढ़े लिखे हैं, समाज सेवी हैं। तो आप इनको कितना वोट करेंगे वो कमेंट बॉक्स में हम आप, आप लिख सकते हैं। तो आप विधानसभा चुनाव Haryana की उचाना सीट जो कि हॉट सीट कही जाती है, तो यहाँ पर आपको क्या लगता है कांग्रेस की सीट किसको मिलेगी? अपनी राय हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें।